जब शरीर में ताकत, कमजोरी और थकान महसूस होने लगे तो उस कंडीशन पे डॉक्टर के द्वारा कौन-कौन सी medicine उपयोग की जाती है, उनकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे Weakness यानी दुर्बलता यानी कमजोरी। तो जब कोई व्यक्ति जो होता है अगर उसको काफ़ी ज़्यादा फीलिंग ऐसी आने लगती है कि वो काफ़ी ज़्यादा Weakness महसूस करता है, उसके हाथ पाँव में जलन होने लगती है, हाथ पाँव में थरथराहट होने लगती है, तब उस कंडीशन को Weakness की कैटेगरी में रखा जाता है। अगर हम बात करें Weakness के मुख्यतः कारण क्या-क्या हो सकते हैं, तो इसमें जो कारण दिखाई देते हैं वो हो सकता है विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी या अदर जो इसेंशियल विटामिन है हमारी बॉडी के लिए उनकी कमी से ये प्रॉब्लम हो सकती है। लैक ऑफ स्लीप यानी जब कोई बंदा डिप्रेस रहता है, उसको बराबर नींद नहीं लगती, तब उस कंडीशन पे ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन के द्वारा भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। थायराइड disease, ऐसी प्रॉब्लम जो कि थायराइड disease से अगर कोई ग्रसित है तो उस वक्त भी उसको काफ़ी ज़्यादा Weakness फील हो सकती है। एनीमिया की कंडीशन यानी जब बॉडी में खून की कमी होती है तब ये प्रॉब्लम हो सकती है। डिप्रेशन और एंग्जाइटी यानी कोई बंदा अगर काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस है या काफ़ी ज़्यादा अवसाद में रहता है तो उस कंडीशन पे भी उसको Weakness हो सकती है। अगर हम बात करें Weakness का treatment किस प्रकार से किया जाता है, तो इसमें जो मुख्यतया काफ़ी ज़्यादा मल्टीविटामिन सप्लीमेंट उपयोग किए जाते हैं, जिनमें ग्लेनाविट फाइव जी कैप्सूल जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड है, इसमें पाया जाता है लाइकोपिन, जिनसेंग और मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल। ये सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होती है। ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है क्योंकि जब हमारे बॉडी में न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी हो यानी पोषक तत्वों की कमी हो तब ये दे सकते हैं। विटामिन की डिफिशियंसी हो तब भी दिया जा सकता है। Weakness यानी किसी प्रकार का अगर Weakness है तो उसमें भी इसको दिया जा सकता है। ल्यूकोरिया की कंडीशन में भी दिया जाता है क्योंकि ये ल्यूकोरिया की कंडीशन में काफ़ी अच्छा वर्क करता है। ल्यूकोरिया की कंडीशन में क्या होती है कि जो बॉडी होती है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है, तो उस Weakness को ट्रीट करने के लिए ये कैप्सूल दी जाती है। इम्प्रॉपर ब्रेन फंक्शन, अगर जो ब्रेन का फंक्शन है प्रॉपर नहीं है तो उसको भी ठीक करने के लिए ये टेबलेट दी जाती है। बर्निंग सेंसेशन, अगर हाथ या पाँव में बर्निंग सेंसेशन महसूस हो रही है तब भी ये कैप्सूल जो है वो डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इस कैप्सूल की डोज की बात करें तो ये कैप्सूल आप रात के समय एक टेबलेट ले सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो वह है A to Z tablet. A to Z tablet जिसमें मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल और लाइकोपिन सप्लीमेंट होती है। ये भी ग्लेनाविट फाइव जी की तरह ही वर्क करती है, लेकिन जो ग्लेनाविट है वो इससे सुपेरियर होती है। ये हमारी बॉडी में जब न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी या विटामिन की कमी हो या कमजोरी हो या हाथ पैरों में झनझनाहट महसूस हो रही हो या चींटियाँ काट जैसी महसूस हो रही हो या बर्निंग सेंसेशन हो तो उस कंडीशन पे इसका उपयोग किया जाता है। इस medicine को अगर ज़्यादा Weakness की प्रॉब्लम है तो बीडी भी दी जा सकती है या ओडी भी दी जा सकती है।
नेक्स्ट की बात करें तो वो है न्यूरोबियन फोर्ट। न्यूरोबियन फोर्ट जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, ये आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। ये पूर्ण रूप से विटामिन सप्लीमेंट होती है जिसमें विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन बी के कॉम्प्लेक्स होते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा उपयोग की जाती है। न्यूट्रिशन डिफिशिएंसी हुआ, विटामिन का डिफिशिएंसी हुआ, या Weakness की प्रॉब्लम हुआ, या टिंगलिंग की प्रॉब्लम हुआ, या न्यूरोपैथिक पेन, यानी जो कि न्यूरोपैथिक नर्व जब हमारे नर्व डैमेज हो जाते हैं तो या अगर कोई नर्व दब गया तो उस कंडीशन पे भी ये medicine काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। इस medicine की अगर डोज की बात करें तो ये medicine भी सुबह शाम दिया जा सकता है या दिन में एक बार भी दे सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें तो वह है बीकाशुल। बीकाशुल जो कि आप लोगों काफ़ी ज़्यादा इससे भली बात परिचित होंगे, हर एक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा, जिसमें बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी पाया जाता है सप्लीमेंट के तौर पे। ये यूज की जाती है nutritional deficiency, vitamin deficiency, weakness हुआ, टिंगलिंग हुआ, या बर्निंग सेंसेशन हुआ, या माउथ में किसी प्रकार का अल्सर हो गया हो तो उस कंडीशन पे इसका कैप्सूल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अगर नेक्स्ट की बात करें तो वह है न्यूरोकाइंड गोल्ड। न्यूरोकाइंड गोल्ड जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल द्वारा ये मैन्युफैक्चर की जाती है। ये एक मल्टीविटामिन और मल्टीमिनरल सप्लीमेंट कैप्सूल होती है जो कि ट्रीट के लिए उपयोग की जाती है, जैसे कि न्यूट्रिशनल डिफिशिएंसी हुआ, विटामिन डिफिशिएंसी हुआ, Weakness हुआ, टिंगलिंग हुआ, या ब्लड सर्कुलेशन में या फैट की किसी को थकावट महसूस हो रही हो तो उस कंडीशन पे ये कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मानी जाती है। नेक्स्ट की बात करें तो वह है Polybion C Z S. Polybion C Z S में जिसमें मल्टीविटामिन, क्रोमियम, जिंक और सेलेनियम पाई जाती है। ये टेबलेट काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है क्योंकि ये एनर्जी लेवल को बढ़ाने में, आरबीसी काउंट को बढ़ाने में, फैट हुआ कार्बोहाइड्रेट को बढ़ाने में, ब्रेन के फंक्शन को प्रॉपर करने में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। ये medicine भी सुबह शाम दी जा सकती है, लेकिन इसकी जो प्रॉपर डोज है वो रात के टाइम खाना खाने के बाद लेना चाहिए। I hope दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को बेहद पसंद आई हो। अगर ये जानकारी आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। अगर ऐसे वीडियो और चाहिए तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। Thank you दोस्तों।